हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप सभी? और क्या आप मेरे साथ अपना क्लास इलेवेंथ business studies का सिलेबस है उसको कंप्लीट कर रहे हो? अगर कर रहे हो तो आप लोगों के लिए एक अच्छी न्यूज है क्या कि भी हमारा जो सिलेबस है वो कंप्लीट ही होने वाला है और हम हमारे चैप्टर टेन पर पहुंच चुके हैं जो कि है इंटरनल ट्रेड। और आज की इस वीडियो के साथ ही आप लोगों का जो चैप्टर टेन है ये भी आपका कंप्लीट हो जाएगा और इसके बाद बचेगा हमारा सिर्फ एक ही चैप्टर जो कि है इंटरनेशनल बिजनेस। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो देखिए भाई, हमने चैप्टर शुरू किया था इंटरनल ट्रेड, तो इसके रिगार्डिंग दो videos ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है, तो आप उन मेरी जो प्रीवियस videos है उनको चेक कीजिए, जिसमें हमने बात की इंटरनल ट्रेड क्या है, फिर types of internal trade, retailers and wholesalers, और फिर सेकंड वीडियो में हमने बात की थी टाइप्स ऑफ रिटेलर्स, जिसमें हमने बात की थी इटिनरेंट्स रिटेलर्स, ठीक है, और जिसके अंदर जो इटिनरेंट्स रिटेलर्स है वो मैं आप लोगों को सारा का सारा कंप्लीट है वो करा चुकी हूँ। और सेकंड हमारी टाइप्स थी फिक्स्ड शॉप रिटेलर्स, और आज की इस वीडियो में जो हमारी फिक्स्ड शॉप रिटेलर्स है उसको हम कंप्लीट करेंगे। तो इटिनरेंट्स रिटेलर्स मैंने क्या बताया था कि भी उनका जो प्लेस है वो फिक्स नहीं है, वो अपना सामान बेचने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर move from place to place, street to street way move करते हैं और बिल्कुल जो लो प्राइस गुड्स रहेगा, नॉन स्टैंडर्डाइज जो प्रोडक्ट रहेगा उसमें वे बेसिकली डील करते हैं। आज हम बात करेंगे फिक्स्ड शॉप रिटेलर्स। तो नाम से ही आपको पता चल रहा है फिक्स्ड शॉप, यहाँ पे बेसिकली क्या होगी कि भाई अब जो शॉप है ना वो फिक्स है एक जगह। अब इनको ऐसे नहीं है कि भी अपना सामान उठा के सिर पे रख के अपनी पीठ पे लाद के इधर उधर उनको घूमना, जी नहीं, इन्होंने एक प्लेस पर अपनी जो शॉप है उसको फिक्स कर लिया है और अब जो कस्टमर है वे खुद इनकी शॉप पर इनके पास चल के आएंगे और इनसे सामान खरीदेंगे। बट ये भी हमारी कई तरह की है, जैसे कि हमने भी देखा है, हम अपने घर के पास में एक शॉप देखते हैं, ठीक है, किराने की शॉप जिसको कि हम बोलते हैं। कई बार हम मॉल्स देख मॉल देखते हैं, अभी मॉल के अंदर हम जाते हैं सामान खरीद के लेके आते हैं, ठीक है। तो इस तरह से अलग अलग तरह की जो दुकानें, कई कई शॉप हम देखते हैं कि भी वहाँ पे सिर्फ जैसे गारमेंट्स है, कपड़े हैं वही मिल रहे हैं, किसी शॉप पे सिर्फ हमारे शूज है वो मिल रहे हैं, कोई शॉप है भी जिसपे सब कुछ हमारा मिल रहा है, लेकिन है उनका प्लेस फिक्स, ठीक है। तो आज इस वीडियो में हम पूरा कंप्लीट अच्छे से डिटेल में चेक करेंगे different different types of fixed shop retailers. तो फिक्स्ड शॉप रिटेलर्स की बात करती हूँ तो दो तरह के हमारे फिक्स्ड शॉप रिटेलर्स है, small scale fixed retail shop and large scale fixed retail shop. तो small scale fixed retail shop का मतलब कि भी स्मॉल स्केल पर, ठीक है, छोटे लेवल पर है बट हमारी फिक्स्ड शॉप है। और जैसे कि मैंने आपको बताया ये वे रिटेलर्स होंगे, they have a fixed place, इनका अपना प्लेस ऑफ सेल क्या होगा, फिक्स होगा। तो स्मॉल स्केल में सबसे पहले बात करेंगे जनरल स्टोर की। आप सभी ने, मुझे नहीं लगता कोई बच्चा ऐसा होगा जो जनरल स्टोर के बारे में नहीं जानता हो। तो सभी की लोकेलिटीज में, ठीक है, जहां पे भी आप रहते हो, चाहे सिटी में हो या फिर आप विलेजेस में हो, तो आपके आसपास आपको जनरल स्टोर जरूर देखने को मिलते हैं। तो जनरल स्टोर बेसिकली वे small scale fixed retail shop है जो डील करती है in the items of a daily use, ठीक है, जो डेली यूज के आइटम, डेली यूज जो हमें प्रोडक्ट चाहिए उसमें जनरल स्टोर है वे डील करते हैं। लाइक हमें कोई भी ग्रोसरी आइटम है, स्टेशनरी आइटम है, ये सब हमें चाहिए तो उसके लिए हम कहाँ पे जाएंगे, जनरल स्टोर पर। Large variety of each line of the product, हर एक जो प्रोडक्ट होगा उसकी आपको लार्ज वेराइटी, काफी सारी वेराइटी देखने को मिलेगी। आप एक साबुन खरीदने गए, ठीक है, तो आपको वहां पे लक्स भी मिल जाएगा, आपको लाइफबॉय भी आपको मिल जाएगा, डव भी आपको मिल जाएगा, और भी अदर्स जो शॉप है, तो एक तरह से each line of the product, हर एक जो प्रोडक्ट है उसकी आपको लार्ज वेराइटी है वो शॉप पर देखने को मिल जाएगी। प्रोवाइड द क्रेडिट फैसिलिटी, ये जनरली ऑफन क्या करते हैं, जो अपने कस्टमर है उसको क्रेडिट फैसिलिटी भी प्रोवाइड करते हैं। मैं गई, मेरे पास में जनरल स्टोर है, मुझे कुछ सामान खरीदना था बट अभी मेरे पास पैसे नहीं है, तो उसने मुझे उधार में दे दिया, क्योंकि भी वह भी मुझे जानता, मैं भी उसको जानती हूँ। दस पंद्रह दिन बाद या कल अगले दिन मैं क्या कर दूंगी, पेमेंट कर दूंगी। तो जो जनरल स्टोर है ऑफन प्रोवाइड करते हैं क्रेडिट फैसिलिटी। नेक्स्ट है हमारा fixed shop, small scale fixed retail shop में आएगा हमारा स्पेशलिटी स्टोर। तो नाम से थोड़ा सा आपको पता चला स्पेशलिटी, स्पेशल, भाई ये स्पेशल किसी एक प्रोडक्ट में डील करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको डिफरेंट काइंड्स ऑफ प्रोडक्ट देखने को नहीं मिलेंगे, एक प्रोडक्ट में डील करेंगे। हाँ, उस एक प्रोडक्ट के अंदर आपको वेराइटी देखने को मिल सकती है। कैसे? More popular in the urban area, ये जनरली कहाँ पे पाए जाते हैं, कहाँ पे सिचुएटेड है, ये कहाँ पे पॉपुलर है, अर्बन एरिया के अंदर। Deal with the one line of a product, एक ही लाइन ऑफ प्रोडक्ट में डील करेंगे। और generally situated in a market place, और ये जो स्पेशलिटी स्टोर है ये हमें कहाँ पे जनरली कहाँ पे देखने को मिलते हैं, मार्केट प्लेस पर। Wide choice in a specific line of the product, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया वन लाइन ऑफ प्रोडक्ट में डील करेंगे, बट उस एक प्रोडक्ट के अंदर आपको वाइड वेराइटी आपको देखने को, वाइड चॉइस आपको देखने को मिल सकती है। जैसे मैं बात करती हूँ गारमेंट्स से, डील करते हैं कपड़ों में, लेकिन कपड़ों में यहाँ पे वेराइटी किस तरह से हो सकती है, मे बी वहाँ पे आपको बच्चों के कपड़े भी मिल जाएंगे, ठीक है, बॉयज़ के भी मिल, आ, मेल के भी मिल जाएंगे, फीमेल के भी मिल जाएंगे, बट ये डील किस में करेंगे, सिर्फ गारमेंट्स में। आप इनकी शॉप पे जाओगे तो वहाँ पे सिर्फ आपको गारमेंट्स मिलेंगे, ये नहीं है कि आप वहाँ पे जाके बोल दो मुझे मैगी दे दो, मुझे साबुन दे दो, ठीक है जी नहीं, वहाँ पे आप कपड़ा ले सकते हो, बट वाइड चॉइस आपके पास कपड़े की रहेगी। बच्चों के आपको खरीदने हैं, बड़ों के खरीदने हैं, छोटों के खरीदने हैं, लेडीज आपको खरीदना है, तो इस तरह से वेराइटी रखते हैं। इसी तरह से अगर मैं बात करती हूँ शूज, तो भाई ये स्पेशलिटी, जो स्पेशलिटी स्टोर है, जैसे फॉर एग्जाम्पल शूज का कोई स्पेशलिटी स्टोर है, तो भाई आप उस शॉप पे गए, तो वहाँ पे आपको सिर्फ जूते ही देखने को मिलेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि भी आप जू-, जूते की दुकान पे जाके आप कहो कि भाई मुझे तो कपड़े खरीदने हैं, जी नहीं, हाँ, लेकिन आपको शूज में वहाँ पे डिफरेंट वेराइटी आपको देखने को मिलेगी। सेम बच्चों के भी जूते हैं, बड़ों के भी है, लेडीज शूज भी है। तो ये हमारे बेसिकली क्या कहलाएंगे, स्पेशलिटी। तो स्पेशलिटी वर्ड से आपको याद रखना है कि भी वे special one line of product है उसमें डील करेंगे, but there is a wide choice in one line product. एक ही प्रोडक्ट में चॉइस आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है, small scale fixed retail shop के अंदर ही हमारा नेक्स्ट है थर्ड स्ट्रीट शॉप स्टोर, ठीक है, स्ट्रीट शॉप कहे या फिर स्टोर, स्टोर होल्डर्स कहे, थर्ड टाइप है हमारी। ये बेसिकली हमारे वे रिटेलर्स है, फिक्स्ड शॉप है इनकी, स्मॉल स्केल पे है ये, और ये बेसिकली कहाँ पे सिचुएटेड है, situated at the street crossing और ऑन द मेन रोड। ज्यादातर आपको ये कहाँ पे देखने को मिलेंगे, या तो मेन रोड पर यहाँ पे, या फिर जहाँ पे हमारी स्ट्रीट क्रॉसिंग होगी तो वहां पे आपको स्ट्रीट शॉप्स आपको देखने को मिलती है, या फिर इनको स्टॉल होल्डर्स भी बोलते हैं। ये अट्रैक्ट करते हैं floating customer and deals in a cheap goods से। तो बेसिकली ये कहाँ पे मिले, मेन रोड्स पे। तो मेन रोड्स का मतलब क्या है कि भी वहां पे कस्टमर आते जाते रहेंगे, फ्लोटिंग कस्टमर को ये बेसिकली क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। जहां पे इनको लगता है कि भी यहाँ पे, अ, जो कस्टमर है वो ज्यादा आ जा रहे हैं, तो वहां पे ये अपनी जो शॉप है उसको, अ, सिचुएट करते हैं, ठीक है। और जनरली ये किसमें डील करते हैं, जो चीप गुड्स है, ठीक है, सस्ते है, लो प्राइस लो क्वालिटी जो प्रोडक्ट है, गुड्स है, उसमें ये डील करते हैं। जैसे यहाँ पे सॉफ्ट ड्रिंक आपका, सिगरेट हम बोल सकते हैं, सॉफ्ट टॉयज है, ठीक है, तो उनमें ये क्या करेंगे, डील करेंगे। तो ये हमारे क्या कहलाएंगे, स्ट्रीट शॉप्स, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, अ, फोर्थ, जो कि ये भी हमारे किसकी टाइप है, type of small scale fixed retailers की, second hand goods shop, second hand goods shop. तो नाम से भाई ये तो जनरली सभी ने यूज भी किया होगा, ऐसी शॉप जहां पे सेकंड हैंड गुड्स हमें मिलते हैं, या मैं कहूं जहां पे हमें यूज्ड आइटम ऑलरेडी किसी ने उसको यूज कर रखा है और फिर उस सामान को हम भी खरीदते हैं, तो वह सामान क्या कहलाएगा, सेकंड हैंड गुड्स से। फॉर एग्जाम्पल जैसे बुक्स है, ठीक है, कई बार हम सेकंड हैंड बुक्स है वो हम खरीदते हैं, या फिर फर्नीचर भी हम सेकंड हैंड यूज करते हैं, तो ये बेसिकली क्या कहलाएंगे, second hand goods shop. Deals in second hand goods और in used item. Goods are sold at a lower price. और यहाँ पे बेसिकली जो गुड्स बेचा जाएगा वो आपको सस्ते रेट पे मिल जाएगा। अगर आप नई बुक खरीदते हो तो वह आपको महंगी मिलेगी, लेकिन वो ऑलरेडी किसी ने यूज की है और अब वो सेकंड हैंड हो चुकी है, अगर आप उससे लोगे तो आपको एक लोअर प्राइस पे वह जो गुड्स है वो मिल जाएगा। तो generally deals in the books, furniture या फिर एंटिक आइटम, ठीक है, कुछ, अ, हमारे जो एंटिक आइटम है उसमें हम बेसिकली डील करते हैं, तो ये कहलाएंगे हमारे सेकंड हैंड गुड्स शॉप। नेक्स्ट है हमारा fifth, small scale fixed retail shop का ही फिफ्थ पार्ट है हमारा सेकंड शॉप है। देखिए ये सेकंड हैंड गुड्स है, ये सेकंड शॉप है, इन दोनों में डिफरेंस है। सेकंड हैंड आपको पता चल गया। अब हम बात करेंगे सेकंड शॉप की। सेकंड शॉप हम किनको कहते हैं, they sell the goods which are not produce according to the required specification. तो देखिए मैं, अ, टेलर के पास गई और मैंने उसको अपनी रिक्वायरमेंट बताई कि भाई ऐसे ऐसे मेरा एक सूट सील दिए, बट टेलर ने क्या किया, जो मेरी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग उसने सूट को नहीं सिला। तो बेसिकली सेकंड शॉप में हमारे ऐसे गुड्स होंगे जो कि प्रोड्यूस किए गए हैं but not according to the required specification. जो स्पेसिफिकेशन कहा था, जिस, जिस तरह से बनाने को कहा था वैसा प्रोडक्ट नहीं बनाया, तो अब मैं उसको वहीं पे छोड़ के आ जाऊंगी, मैं टेलर से सूट नहीं लेके आऊंगी। अब वो बिल्कुल न्यू है, ठीक है, न्यू है बट मेरी स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग नहीं है, तो वो आप टेलर उसको और किसी को बेच देगा, और उसको कैसे बेच देगा, एक हैवीली डिस्काउंटेड प्राइस पर, काफी सस्ता उसको बेच देगा। तो वह बेसिकली क्या कहलाएगी, सेकंड शॉप। या फिर कई बार बेसिकली क्या, जैसे मैंने सूट ही दिया टेलर को, मैंने छोटे से एग्जांपल से आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि भाई मैंने टेलर को सूट दिया सिलने के लिए और उसने उसमें डिफेक्ट कर दिया, कैची इधर उधर उसमें लगा दी। वैसे तो डिफेक्ट छोटा ही है बट मुझे लगा कि भाई नहीं, मैं तो ये नहीं पहनूंगी, ठीक है। तो वो मेरा क्या हो-, होगा इसमें सेकंड शॉप गुड्स में बेसिकली क्या होगा, हैव सम मिनिमम डिफेक्ट। तो वही सेकंड शॉप पे आपको वे प्रोडक्ट मिलते हैं सेकंड शॉप पे जो जिसमें मिनिमम या तो डिफेक्ट है या फिर जो, अ, स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग भी नहीं बने तो भी उसको हम एक तरह से डिफेक्टिव ही कहेंगे, या हम इसको क्या बोल सकते हैं, नया गुड है बट डिफेक्टिव गुड्स है, तो न्यू डिफेक्टिव गुड्स, ठीक है। तो वो हमें कहाँ पे मिलते हैं, सेकंड शॉप पे, हैविंग डिस्काउंटेड प्राइस। यहाँ पे जो ये, ये जो सेल किए जाएंगे ना, जैसे कई बार बीस बीस तीस तीस हजार का कुछ आइटम है लेकिन उसमें एक छोटा सा क्या है डिफेक्ट पाया, तो वो आपको चार हजार रुपये में मिल गया, पाँच हजार रुपये में मिल गया। तो इस तरह से ये गुड्स हमारे सेल आउट किए जाएंगे हैवीली डिस्काउंटेड प्राइस पर। तो आपको डिफरेंस समझ में आ चुका है। सेकंड हैंड गुड शॉप में तो भाई वो, वो जो यूज्ड आइटम हम खरीदेंगे, सेकंड हैंड गुड्स हम खरीदेंगे, बट यहाँ पे हमारा जो गुड्स होगा, जो प्रोडक्ट तो हमारा नया होगा, लेकिन वो कैसा हो सकता है, विद मिनिमम डिफेक्ट, उसमें थोड़ा सा डिफेक्ट हो सकता है, ठीक है। तो ये हमारा कहलाएगा सेकंड शॉप। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है large scale fixed retail stores. हमने small scale fixed retail shop है वे हमने सारी कर ली। तो स्मॉल स्केल के अंदर कौन कौन सा किया हमने, जनरल स्टोर किया, स्पेशलिटी स्टोर किया, उसके बाद स्ट्रीट शॉप किया, और उसके बाद सेकंड हैंड गुड्स, और नेक्स्ट हमारा सेकंड शॉप, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि भाई हमारा फिक्स्ड शॉप रिटेलर्स है बट वो अब किस, किस कौन से स्केल पे है, एक लार्ज स्केल पे, एक बड़े स्केल पे, ठीक है। तो large scale fixed retail store में हमारा बेसिकली क्या होगा, रिक्वायर्ड ह्यूज इन्वेस्टमेंट। अगर आप लार्ज स्केल पे अपनी फिक्स्ड शॉप है, रिटेल, फिक्स्ड रिटेल शॉप आप अगर स्टार्ट करना चाह रहे हो, ठीक है, सोच रहे हो, तो उसके लिए आपको रिक्वायरमेंट होगी ह्यूज इन्वेस्टमेंट की, बहुत ज़्यादा पैसा आपको लगाना होगा। Use large size of the showroom से, तो ये बेसिकली जो लार्ज स्केल पे है, ये लार्ज साइज ऑफ शोरूम्स है उसका यूज करते हैं। जैसे कि हमने देखा डिपार्टमेंटल स्टोर है या फिर जैसे मॉल्स है, बड़े-बड़े मॉल्स है, वे सब किसके अंदर आएंगे, हमारा लार्ज स्केल के अंदर, ठीक है। ये जनरली कहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं, located at the central place है, ठीक है। ये हमारा जो सेंट्रल प्लेस है वहां पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। जो बड़ी-बड़ी सिटी है उनका जो बिल्कुल सेंट्रल प्लेस है वहाँ पे देखने को आपको ये मिलेंगे। तो इसके अंदर सबसे फर्स्ट आएगा हमारा डिपार्टमेंटल स्टोर। सबसे फर्स्ट क्या आएगा? डिपार्टमेंटल स्टोर। तो देखिए डिपार्टमेंटल स्टोर हमारा बेसिकली क्या है, they are the huge retail showrooms having to a number of departments under, uh, under one roof. तो डिपार्टमेंटल स्टोर बेसिकली क्या है, एक ही छत के नीचे आपको बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होंगे, ठीक है, एक ही छत के नीचे आपको, uh, बहुत सारे डिपार्टमेंट होंगे और ये बेसिकली हमारे बहुत बड़े रिटेल शोरूम है। Each department specializing in one line of the product है। अब जो हमारे हर एक डिपार्टमेंट है, ठीक है, हर एक डिपार्टमेंट स्पेशलाइज होगा in one line of the product है। ये हमारा डिपार्टमेंटल स्टोर है, ठीक है, आपको दिखाई दे रहा होगा, ये, ये हमारा है डिपार्टमेंटल स्टोर, ठीक है, बिल्डिंग है जैसे ये। और अब इसके अंदर हमारे डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारे डिपार्टमेंट होंगे और हर एक डिपार्टमेंट एक लाइन ऑफ प्रोडक्ट में डील करेगा। जैसे डिपार्टमेंटल स्टोर है उसके अंदर आपको एक डिपार्टमेंट है जो कि सिर्फ कपड़े बेच रहा है, एक डिपार्टमेंट है जो कि सिर्फ जूते बेच रहा है, एक डिपार्टमेंट है जो कि सिर्फ वो चीज़ बेच रहा है, ठीक है, एक डिपार्टमेंट पे आपको ग्रोसरी आइटम मिल रहा है। तो इस तरह से यहाँ पे हर एक डिपार्टमेंट है वो स्पेशलाइज होगा in one line of the product, एक ही वन लाइन ऑफ प्रोडक्ट में वो क्या होगा, स्पेशलाइज होगा। Each department is like a separate shop with the centralise purchasing, selling and the accounting. हर एक डिपार्टमेंट क्या होगा, अलग से एक शॉप होगा, हर एक डिपार्टमेंट क्या होगा, अलग से एक शॉप होगा, बट वहाँ पे जो परचेजिंग होगी, जो सेलिंग होगी, जो अकाउंटिंग होगी, वो क्या होगी, सेंट्रलाइज्ड। तो ये किस स्पिरिट के पीछे काम करता है डिपार्टमेंटल स्टोर? ये, ये बोलता है डिपार्टमेंट स्टोर क्या बोलता है, everything from a pin to an elephant. आपको अगर एक छोटी सी पिन, एक सुई आपको चाहिए या फिर आपको एक हाथी चाहिए, ठीक है, कहने की बात है हाथी मतलब कि एक छोटी से छोटी चीज से लेकर एक बड़ी से बड़ी चीज है ना, वो आपको एक ही छत के नीचे मिल जाएगी। वह बेसिकली हमारे क्या कहलाएगा, डिपार्टमेंटल स्टोर। डिपार्टमेंटल स्टोर और जो मॉल्स है उसमें डिफरेंस है, ठीक है, आप ये मत समझना कि ये सेम है। डिपार्टमेंटल स्टोर बहुत ज्यादा बड़े होते हैं और इंडिया के अंदर अगर हम बात करें तो एक तो हमारा मुंबई में है अकबर अली और दूसरा हमारा चेन्नई में है स्पेंसर। सिर्फ दो डिपार्टमेंटल स्टोर है, ठीक है। अगर कोई स्टूडेंट हो इधर का तो जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना क्या क्या भाई उन्होंने मुंबई में वाला जो डिपार्टमेंटल स्टोर है और चेन्नई वाला है, क्या आपने भाई उसको देखा है, और अगर आपने देखा होगा तो आप समझ सकते हो कि भाई ये कितने बड़े हैं। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है चेन स्टोर और मल्टीपल शॉप, ठीक है। हमने large scale fixed retail shop हमने की, जिसमें हमने फर्स्ट किया डिपार्टमेंटल स्टोर, उसके बाद है चेन स्टोर या फिर मल्टीपल शॉप। भाई एक चेन है या फिर मल्टीपल शॉप्स है। अब इसमें बेसिकली क्या होगा, It refers to a number of the identical retail shops located in a different parts that are owned controlled by a single organization. देखिए भाई एक सिंगल ऑर्गेनाइजेशन है, उसने क्या किया, उसने क्या किया, एक चेन उसने बना दी। चेन कैसे बना दी, आइडेंटिकली, ठीक है, बिल्कुल सेम सेम रिटेल जो शॉप है, ठीक है, वो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में हमारी लोकेटेड है और वो एक ऑर्गेनाइजेशन है वही उसको कंट्रोल करेगी और बिल्कुल सेम नेचर के वहाँ पे बिल्कुल एक जैसा सामान मिलेगा। चाहे अब मैं यहाँ पे प्रयागराज में हूँ, यहाँ पे उस शॉप पे जाऊँ, अगर वो मेरी कौन सी चेन स्टोर है या फिर मल्टीपल शॉप है, ठीक है, नाम एक ही है, या फिर आप अगर आप हरियाणा में हो या फिर आप दिल्ली में हो, ठीक है, या फिर आप कहीं पे भी हो, आप मुंबई में हो, तो बेसिकली यहाँ पे जो आपको ये शॉप मिलेगी ना, आइडेंटिकल मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल बाटा स्टोर की अगर मैं बात करती हूँ, बाटा स्टोर, जो बाटा स्टोर है, चाहे अब मैं यहाँ पे प्रयागराज में चली जाऊँ, ठीक है, या फिर मैं पानीपत चली जाऊँ, या फिर मैं मुंबई चली जाऊँ, तो यहाँ पे ये जो बाटा स्टोर है, ये बेसिकली यहाँ पे आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा, जो गुड्स मिलेगा, बिल्कुल आपको सेम मिलेगा, सेम प्राइस यहाँ पे रहेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि भी वहाँ गए तो प्राइस चेंज हो गया, अगर मैं मुंबई गई तो वहाँ पे प्राइस चेंज हो गया बाटा स्टोर का, जी नहीं। तो ये बेसिकली हमारा क्या कहलाता है, चेन स्टोर हम इसको बोलते हैं। जैसे बाटा स्टोर है, शोरूम शॉप डीसीएम है, ये है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा मेल ऑर्डर रिटेलिंग। तो मेल ऑर्डर रिटेलिंग जनरली पहले देखने को मिलता था ज्यादातर, वैसे अब भी हो है, बट इतना हम एक तरह से कहेंगे नहीं आज के टाइम में, ठीक है। कैसे मेल ऑर्डर रिटेलिंग की अगर मैं बात करती हूँ तो इसके अंदर बेसिकली क्या होगा, sellers contact to the potential buyer. जो सेलर है वो कॉन्टैक्ट करेगा किससे, पोटेंशियल बायर से। पोटेंशियल का मतलब क्या है कि भाई जो होने वाला है बायर, अभी मेरा बायर नहीं बना है बट इन फ्यूचर वो बायर हो सकता है, ठीक है, इन फ्यूचर वो मेरे से सामान खरीद सकता है, तो इसलिए इसको मैं क्या, क्या कहूंगी, पोटेंशियल बायर। तो सेलर कॉन्टैक्ट करेगा पोटेंशियल बायर से, किस, कैसे सेलर कैसे कॉन्टैक्ट करेगा, थ्रू एडवर्टीजमेंट के थ्रू एंड मेल पब्लिसिटी। भी मेल या फिर एडवर्टीजमेंट है वो, ठीक है, मेल या एडवर्टीजमेंट है उसके थ्रू क्या करेगा, जो पोटेंशियल बायर है उसे क्या करेगा, कॉन्टैक्ट करेगा। और वो क्या करेगा, दे सेंड द कैटलॉग्स भेजेगा, प्राइस लिस्ट भेज देगा, सैंपल भेज देगा, और कस्टमर है, कस्टमर फिर देखेगा भाई, प्राइस देखेगा, सैंपल है उसको देखेगा, और फिर अगर कस्टमर को ठीक लगा, ठीक है, प्रोडक्ट, तो customer is required to place their order by the post. तो अब कस्टमर क्या करेगा, पोस्ट के द्वारा अपना जो ऑर्डर है उसको प्लेस कर देगा, और इस तरह से फिर जो सेलर होगा वो सामान होगा जो कस्टमर के पास भिजवा देगा। तो ये बेसिकली हमारा क्या कहलाएगा, मेल ऑर्डर रिटेलिंग। नेक्स्ट है automatic vending machine. It is a new form of retailing, ठीक है। ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन एक नई फॉर्म ऑफ रिटेलिंग है जो कि अभी, अ, अगर मैं दूसरे देश की बात करती हूँ, फॉरेन, फॉरेन कंट्री की, तो वहाँ पे तो ये ज़्यादातर देखने को मिलती है, बट अभी इंडिया में तो इतना नहीं है, बट ये हमारी कहीं कहीं पे आपको देखने को मिल सकती है। न्यू फॉर्म ऑफ रिटेलिंग है। इसमें बेसिकली हमारा क्या होगा, मशीन ऑपरेटेड, यहाँ पे जो सामान खरीदा जाएगा कोई सेल्समैन नहीं होगा, यहाँ पे मशीन होगी, मशीन के अंदर सामान रखा है, आपके पास या तो एक कॉइन होगा या फिर आपके पास टोकन होगा, आपको मशीन के अंदर वो कॉइन या टोकन डालना है और फिर जो भी स्पेसिफिक प्रोडक्ट आपको चाहिए वो प्रोडक्ट आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो देखिए it is a new form of the retailing, it is a machine operated by coins और टोकन्स। तो यहाँ पे मशीन कैसे ऑपरेट होगी, कॉइन या फिर टोकन से। Use to sell the pre packed and low cost product. तो जनरली ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन हम किसी किस प्रोडक्ट के लिए यूज करते हैं, जो हमारा लो प्राइस प्रोडक्ट है और इसी के साथ ही प्री पैक्ड है, ऑलरेडी पैकेट में वो सामान है, ठीक है, जस्ट वो पैकेट है वो आपका निकल के आ जाएगा। कैसे, जैसे पैक्ड मिल्क है, सॉफ्ट टॉयज है, सिगरेट है, तो उसमें ये हमारा डील करता है। नो सेल्समैन इज रिक्वायर्ड, तो इसमें हमें किसी भी सेल्समैन की रिक्वायर्ड नहीं है इन सच मशीन, जो ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन है यहाँ पे हमें जो सेल्समैन है उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। बायर इंसर्ट अ कॉइन, अभी मैंने बताया जो भी कॉइन है टोकन उसको इंसर्ट करेगा मशीन के अंदर and receive a specific quantity of product, वो रिसीव करेगा फ्रॉम द मशीन, मशीन में से अपने आप ही, ठीक है। जैसे एटीएम से पैसे निकलते हैं ना, तो सेम इस तरह से लगा सकते हो, बस आपको टोकन या फिर कॉइन डालना है और फिर जो प्रोडक्ट है वो अपने आप बाहर निकल के आ जाएगा। तो वो कहलाएगा हमारा ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन। तो देखिए हमने जो फिक्स्ड शॉप रिटेलर्स है इसको कंप्लीट कर लिया, स्मॉल स्केल पे हमने बात की और लार्ज स्केल पे हमने बात की। इसी के साथ ही आपका चैप्टर नंबर टेन है जो कि इंटरनल ट्रेड, ये आपका कंप्लीट हो चुका है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से समझ में आया है। फिर भी किसी को कहीं पे कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं न्यू चैप्टर के साथ। Thank you.